नमस्कार दोस्तों, संसद के दोनों सदनों द्वारा अधिनियम पारित होने के लगभग चार साल बाद गृह मंत्रालय ने नागरिकता संशोधन अधिनियम को लागू करने के लिए एक अधिसूचना जारी की है। इसके साथ ही इस कानून को लेकर विवाद और चर्चाएँ फिर से सक्रिय हो गई हैं। यहाँ हम जांचने जा रहे हैं कि caa क्या है, ऐसा कानून संशोधन क्यों किया गया और क्या यह धार्मिक भेदभाव वाला कानून है। CAA कुछ प्रावधानों को शिथिल करने के लिए भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 में एक संशोधन है। यह अधिनियम बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले भारत में प्रवेश करने वाले धार्मिक अल्पसंख्यकों को अवैध अप्रवासी के रूप में वर्गीकृत होने से छूट देता है। CAA अधिनियम उन्हें भारतीय नागरिकता के लिए भारत में निवास की आवश्यक अवधि को 11 से घटाकर 5 वर्ष करने की अनुमति देता है। इस प्रकार CAA अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से 2014 तक भारत आने वाले प्रताड़ित धार्मिक अल्पसंख्यकों के लिए भारतीय नागरिकता का त्वरित मार्ग प्रदान कर रहा है। CAA का उद्देश्य विदेश के किसी विशेष धार्मिक समुदाय को निशाना बनाना नहीं है। इसके बजाय यह उन प्रवासियों के लिए एक रूपरेखा स्थापित करता है जिन्हें अन्यथा अवैध माना जाता, उन्हें भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन करने का अवसर प्रदान करता है, बशर्ते वे कुछ शर्तों को पूरा करते हों। अब सवाल ये है कि CAA से मुसलमानों को बाहर क्यों रखा गया या मुसलमानों को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने पर प्रतिबंध क्यों लगाया गया। CAA किसी को भी भारतीय नागरिकता प्राप्त करने से प्रतिबंधित नहीं करता है। 1955 के नागरिकता अधिनियम के अनुसार जो कोई भी पात्र है उसे भारतीय नागरिकता मिल सकती है, चाहे वे कहीं से भी आए हों या किसी भी धर्म का पालन करते हों। पिछले छह वर्षों में भारत ने पाकिस्तान के लगभग 2830 नागरिकों, अफगानिस्तान के 912 नागरिकों और बांग्लादेश के 172 नागरिकों को नागरिकता प्रदान की है। विशेष रूप से इनमें से कई व्यक्ति अपने अपने देशों के बहुसंख्यक समुदायों से हैं। यदि आप सवाल कर रहे हैं कि CAA मुसलमानों को अन्य धार्मिक समूहों के समान छूट क्यों नहीं देता है, तो इसका उत्तर कानून में ही है। अर्थात नागरिकता संशोधन अधिनियम का एकमात्र उद्देश्य पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में धार्मिक उत्पीड़न के शिकार होकर 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत आए अवैध अप्रवासियों के लिए भारतीय नागरिकता प्राप्त करने में होने वाली देरी को रोकना है।
यह कानून संशोधन उन लोगों के लिए है जो भारत भाग गए थे क्योंकि वे मुस्लिम लोगों, जो इन तीन देशों में बहुसंख्यक धर्म हैं, से होने वाले धार्मिक उत्पीड़न को सहन नहीं कर सकते थे। हमें याद रखना चाहिए कि ये तीन देश प्रारंभिक भारत का हिस्सा थे और केवल मुसलमानों के लिए एक अलग देश की मांग करके हमसे अलग हो गए थे क्योंकि उन क्षेत्रों में मुसलमान बहुसंख्यक हैं और वे हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई जैसे अन्य धर्मों के साथ नहीं रह सकते हैं। मुस्लिम समर्थक कानूनों वाले इन तीन इस्लामी देशों में मुसलमानों को कभी भी धार्मिक उत्पीड़न का सामना नहीं करना पड़ेगा, बल्कि इसके विपरीत वे ही अन्य धार्मिक अल्पसंख्यकों को उत्पीड़न का शिकार बनाते हैं। जिन लोगों ने भारत का विभाजन किया और अपना धार्मिक देश स्थापित किया, वे अब भारतीय नागरिकता का अनुरोध क्यों कर रहे हैं? यह निस्संदेह विरोधाभासी है। ऐसी मांग करने वाले लोग भारत को फिर से विभाजित करना चाहते हैं। CAA लागू करके हम विभाजन के दौरान इन देशों में फंसे अल्पसंख्यकों को सामाजिक न्याय प्रदान कर रहे हैं और उन्हें क्रूर धार्मिक उत्पीड़न से बचा रहे हैं। यदि शिकारियों और पीड़ितों दोनों को एक ही पिंजरे में लौटा दिया जाए तो पीड़ितों को क्या आशा है? इसलिए हम कभी भी उन देशों के मुस्लिम अप्रवासियों को लाभ नहीं दे पाएंगे। यह हमारे राष्ट्र के मौलिक अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर देगा। जो लोग चाहते हैं कि हमारा देश हमेशा कायम रहे, उन्हें CAA के कार्यान्वयन का समर्थन करना चाहिए। हम शिकारियों को लाकर अपने देश की शांति और खुशहाली को नुकसान क्यों पहुंचा रहे हैं?